नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। पूर्व सैनिकों द्वारा लगातार आवाज़ उठाए जाने के बावजूद भी सरकार है कि एक नहीं सुन रही है। पेंशन विसंगतियों और ओआरओपी में एनोमलीज को दूर करने को लेकर पूर्व सैनिकों द्वारा सरकार तक आवाज़ पहुंचाई जाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन सरकार है कि मानती ही नहीं। इसी बीच फेडरेशन ऑफ वेटरन्स एसोसिएशन द्वारा 2 जुलाई 2023 को सांकेतिक भूख हड़ताल की घोषणा की थी और इसी घोषणा को लेकर पूरे देश भर में सैनिक एसडीएम कार्यालय के सामने भूख हड़ताल पर बैठे थे। लेकिन बड़ी दुखद घटना आई है चमोली डिस्ट्रिक्ट से। चमोली में भूख हड़ताल के दौरान पूर्व सैनिक की मौत हो चुकी है। वन रैंक वन पेंशन सहित अन्य मांगों को लेकर यहां भूख हड़ताल पर बैठे एक पूर्व सैनिक की रविवार को आंदोलन स्थल पर ही मौत हो गई। पूर्व सैनिक अपने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत चमोली के जिलाधिकारी कार्यालय परिसर में एक दिवसीय भूख हड़ताल पर बैठे थे और इसी दौरान ये घटना हो गई। चमोली के पुलिस अधीक्षक कार्यालय की ओर से मिली जानकारी के अनुसार कलेक्ट्रेट परिसर में भूतपूर्व सैनिकों द्वारा अपनी मांगों को लेकर किए जा रहे प्रदर्शन एवं बैठक के दौरान 56 वर्षीय पूर्व सैनिक शिव सिंह बिष्ट की तबीयत बिगड़ी। बताया गया कि पूर्व सैनिक शिव सिंह बिष्ट की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। लंबे समय से पूर्व सैनिक वन रैंक वन पेंशन सहित 16 सूत्रीय मांगों को लेकर आंदोलनरत है। चमोली जिला पूर्व सैनिक लीग संगठन के अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह ने कहा कि बिष्ट के परिजनों के साथ ही उनके पूरे संगठन के लिए बहुत ही दुखदाई वाकया है। लेकिन अब बात रही शिव सिंह बिष्ट के परिवार की, जहां शिव सिंह बिष्ट अपने लिए न्याय मांग रहे थे, तो अब उनके परिवार को न्याय कौन दिलाएगा, इस मौत का जिम्मेदार कौन है? इस बात के ऊपर ये सोचना और विचार करना जरूरी है कि यदि किसी पूर्व सैनिक की तबीयत ठीक ना हो तो उसको आंदोलन में ना बुलाया जाए, क्योंकि जो छोटी सी सती है कि वन रैंक वन पेंशन और अन्य पेंशन विसंगतियों के ऊपर उनकी जो मांगे हैं वो सरकार नहीं मान रही है। हालांकि वो पेंशनर अपनी पेंशन से अपने परिवार का गुजर बसर करता है, लेकिन असामयिक मृत्यु के बाद, जो कि घटना चमोली में हुई है, शिव सिंह बिष्ट भगवान के पास चले गए हैं, अब उनके परिवार को देखने वाला कौन है? तो ऐसी घटनाओं से बचने के लिए पहले उसकी जो हाल और खबर ली जाए कि उसका स्वास्थ्य कैसा है। हो सकता है पहले से कोई बीमार पूर्व सैनिक हो, तो ऐसे पूर्व सैनिकों को इस प्रकार की घटनाओं, धरना प्रदर्शन और हड़तालों से दूर रखा जाना चाहिए। ऐसी चीज़ों से हमेशा बच के चलना चाहिए। और इस पूर्व सैनिक शिव सिंह बिष्ट के परिवार को न्याय दिलाना चाहिए। वो एक सांकेतिक घोषित भूख हड़ताल पर था, तो सरकार द्वारा उचित उसके परिवार के लिए मुआवजे की बात की जानी चाहिए। ये थी साथियों आज की इस वीडियो में खबर, जो कि एक दुखदाई खबर है और हम शिव सिंह बिष्ट की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करते हैं और आगे भी ऐसे हमारे कोई पूर्व सैनिक इस प्रकार के हड़ताल और धरना प्रदर्शन के दौरान शहादत ना हो, इसके लिए खास ध्यान रखने की आवश्यकता है।